सो आज के बिग बॉस वीकेंड के ओवर पे elvish yadav और mr Faisu के बीच में ये दूसरी बार बहस हो गया है। यस बेसिकली अनिल कपूर सबसे पहले elvish yadav और mr Faisu दोनों को कटघरे में खड़े करके और उनके दोस्त यानी कि adnaan shaikh और love kataria को डिफेंड करने के लिए बोले हैं। सो सबसे पहले अनिल कपूर elvish yadav से बोलते हैं कि adnaan shaikh आपके दोस्त love kataria को बोले हैं कि love kataria घंटा है जिसको सब कोई बजा के जा रहा है, और सो love kataria अपने दोस्तों के लिए स्टैंड नहीं लेते, ऐसा इल्जाम लगाया गया है उनपे। जिसके रिप्लाई में elvish yadav बोलते हैं कि ऐसा नहीं है, कटारिया खूब स्टैंड लेता है अपना, जो विशाल वाली बात थी उसमें इन दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, ये इल्जाम उसके ऊपर गलत है, वो स्टैंड अपना लेता है। फिर अनिल कपूर mr Faisu से adnaan shaikh को लेकर सवाल करते हैं कि adnaan shaikh जब एंट्री कर रहा था तब love kataria को लेकर बहुत सारी चीजें बोला था, और जैसे घर के अंदर गया तो love kataria को ही हेड ऑफ हाउस बनाना चाहता था, तो पलटू है, फुसकी बम है या क्या है वो? जिसके रिप्लाई में mr Faisu बोलते हैं कि अदनान घर में जब से एंट्री किया है तब से शुरू से ही बोलते आ रहा है कि अगर वो मेरे साथ अच्छे हैं तो मैं भी उनके साथ अच्छा रहूंगा, अगर वो मेरे साथ बुरे हैं तो मैं भी उनके साथ बुरा रहूंगा, ऐसा करके। फिर सेम यही सवाल अनिल कपूर elvish yadav से पूछते हैं कि अदनान पलटू है या फुसकी बम है, जिसके रिप्लाई में elvish yadav बोलते हैं कि अदनान पलटू भी है, फुसकी बम भी है। इसके बाद और भी चार पांच चीजें दिमाग में आएगी जिसपे mr Faisu बोलते हैं कि खुल के बात करो यार, जो भी बोलना है बोलो। जिसके रिप्लाई में फिर elvish yadav बोलते हैं कि अगर खुल के बात कर दिया तो बहुत सारी चीजें सेंसर करनी पड़ जाएंगी। अब इसका मतलब आप समझ सकते हो कि elvish yadav adnaan shaikh के लिए और क्या क्या चीजें बोल सकते हैं। तो अब elvish yadav और mr Faisu के इस बहस पे आपका क्या रिएक्शन है, साथ ही साथ आप किसको सपोर्ट कर रहे हो बताना कमेंट में।